जो गस्तियां पंडित जवालाल नेरु जी के लिदिशीप में कॉंग्रेस होने चिया उस गस्ति का एक रिक्टिफिकेशन होने जा रहा है और हम सब इसका स्वागत करते हैं बहुत सारे लोगों ने अध्यक्स महोगया ऑज्यक्स महोगया औरहे बोलने दिये याव लोगों कमेरे सुद्धा बहुत अब लगों बणने आप लोगों ने बोला बैठिये वालने दिये सुन्ने के शंका जो के शंका वीटभा 5000 अदशेक जीर स्वागत कॉने म WITHन Αप में बैठ जाए ये आप भी बैट ज़यए प्लीज बैट जईए आप भी बैट जएए बोलने दीजे अध्य जी पूरे टस्का को मैं तरह से सून रहा था और बहुत लोगों ने मुझे खुशी हुआ बहुत लोगों ने लडाक ले करगिल के खिर किया लेकिन मैं जानना चाहता हूँ क्या वाके वो लदाक जानते हैं यह लोग आज तक बीते एकातर साल सेवन डिकेट लदाक को बिलकुल अपना या नहीं बिलकुल फैंके रखा वहां पर और वक्टावे दिया वक्टावे दिया इसी सदन में वो वो जमीन है का टुगडा है ज क्या लदाक के विशेश संक्रिदी को जानते हैं क्या लदाक के भाषा को जानते हैं क्या लदाक के रहन सहन खान पान वहां पे वहां के जोग्रिफिकल कंडिशन क्लाइमिटिक कंडिशन जो दुर्गम सेतर है क्या वो जानते हैं या खाली किताबे पाड़के बोल रहे हैं अच्यक्स महोदया लदाग ने पिछले 71 येर यूटी के लिए संगर्श किया हम भाराव देश के अटूट अंग बनना चाहते थे 1948 में चार तरिकों पहला गपन लदाग भुदिस असोसेशन के तब के प्रेजिडेंट ने पंडिक जवाला नेरु जी को दिया था तब के प्रदान मंतरी जी को कहा कि लदाग को या तो आप सेंट्रली अड्मिस्टिर्टिर्स ऐसा कुछ बनाएए या नेफा ट्राइट बनाएए या इस पंजाब के साथ राखिए लेकिन किसी भी कंडिशन में हमें कश्मीर के साथ बात रखिए ये हमने कहा था लेकिन जीन का सरकार था उन्होंने हमारे सुनवाई नहीं किया जानने के कोशिश तक नहीं किया और कश्मीर के नीचे आज तक हमारा डिवलोमेंट हमारा पॉलिटिकल एस्पिरिशन हमारा पहचान हमारा भाशा लुप अगर हुआ है तो ये आर्टिकल 370 और कॉंग्रेस दिमेवार है अध्यक जी में डॉक्टर शमा परसद मुखर जी जैसे वीरों का कुशोक बाकुलर इंपोची जी से जैसे महन व्यक्तियों का तुपस्तन सेवांग जैसे जिनों ने लदाग को ये दिशा दिया कि हमें बारत के साथ रहना है बारत के जैकर करना है अपने देश के लिए मच मिटने के लिए त्यार रहना है और आज तक बहुत सारे यहां पर हिस्टिरिकल रिफ्रेंस दे रहा था मैं याद दिलाना चाहूंगा चाँ 1965 के वार हो उनने सो एकातर का हो या 1999 का हो या 1947 के कवेले हमला का हो इतिहास चेक करके देखिए लदागी ने हमेशा बलीदान दिया हमेशा देश के लिए मर मिन्ते के लिए पिहार रहा लेकिन दुर्बाके के बाद है आज यहां पर मेरे साथी कश्वीर के ओनेरेबल मेंबर पूछ रहे थे दरा तीनसो सतर हटने से क्या खोएंगे मैं एक चीज़ जरूर के ना चाहूंगा एक चीज़ जरूर खोएंगे वहां दो परिवार का रोजी रोटी खोएंगे और कुछ नहीं खोएंगे सिर्फ दो परिवार का रोजी रोटी खोएंगे और कश्मीर के बविश्या उजवाल होने वाला है सबाबती महदे करगिल के जिक्र कर रहा था यहां पे और सदन को मिज लिट करने के कोशिश कर रहा था मैं करगिल से चून कियाता हूँ मैं घर्व से कहता हूँ करगिल वालों ने यूटी के लिए वोट दिया है मैं याद दिलाना चाहता हूँ सदन को 2014 के पारलिमेंटरी एलेक्षन में UT हमारे लदाग के टॉप मिनिफेस्टों पे था और लदाग वालों ने मैजोरोटी ने यूटी के लिए वोट दिया 2019 के एलेक्षन में फिर हमने यूटी को इलेक्षन मिनिफेस्टों में लेके आया और हमने दोनों डिस्टिक्स में चाए भुदिस कहो चाए मुस्लिम कहो दोनों डिस्टिक्स में ले कहो करगिल कहो हर शित्र में हर लोगों के दरूब़े पे जाके हमने लोगों को यूटी समझाया यह क्या है और लोगों ने बड़ी बहुमत के साथ आज तक लदाग में जितना भी पार्लिमेंटरी एलेक्शन हुआ है रिकोर्ट मर्जिन के साथ ये सदन में मुझे आने का लोगों ने आफ़तर दिया लोगों ने नरंदर मोदी जी के सरकार पे विश्वास किया लोगों ने इस यूटी को स्वागाच किया आज करगिल के बात कर रहे हैं क्या वो जानते हैं ये करगिल मुझे इस सदन में कहने के कोई संकोच नहीं है तब के घह मंतरी मानिनिया रजजना सिंग जी अब ले पदा रहे थे ओल पार्टी परलिमेंटरी डिलिकेशन जम्मू गये थे कश्मीर गये थे और आप ले आएसे तब के होम सेक्टरी के साथ पूरे लड़ाख के हर पोलिटिकल पार्टी से बी जे पी, कॉंगरेस, पी डी पी, एन सी ले के मैं कश्मीर की बात नहीं कर रहा हूँ वहाँ अलग अतावरन है मैं ले के बात कर रहा हूँ और साथी साथ, हर रिलेजिस ओगनिजिशन के चाहे लड़ाख भुदिस एसोसेशन हो अंजुमन इमाम एसोसेशन हो या मौनुल इसलाम हो कृष्ण एसोसेशन हो हिंदू महासाबा हो सब ने एक ही आवाज में कहा कि हमें यूटी चाहिए रशनाथ सिंगी पूछ रहते और क्या चाहिए बोलो और हमने कहा और कुछ नहीं चाहिए शिर् lockdown इूटी चाहिए हमने ये कहा था आज अज्एक जी सुनने के समता रखे अभी तो टीलर है सुनने के समता रखे आप देख दी लेकिन उस वक्ट लेकिन उस वक्ट एक दूर गटना हमारे साथ गटी आज मैं इस सदन को अवगाद करना चाहूंगा तब के ले में आपके N.C. के डिस्टिक प्रेजिडेंट P.D.P. के डिस्टिक प्रेजिडेंट जिनों ने यूटी के मेमोरंडम को साइन किया उन लोगों को आपके कश्मीर के N.C. और P.D.P. ने वहाँ से प्रेजिडेंट जरी करके अपने पार्टी से बाहर निकाल दिया आज जिमोकरिसी के बात कर रहे हैं ये लोग लोग तंत्रा की बात कर रहे हैं वो थे आपका लोग तंत्रा लोगों का आवास बंद करना दबे कुचाले रखना ये आपका लोग तंत्रा था क्या अज्जेख जी अज्जेख जी मैं काल 11 बाजे राजजसभा के चर्चा शुरू होने से अभी तक मैं सून रहा था बहुत लोगों ने एक्विलिटी की बात किया जरा 370 जाएगा तो जमू कश्मीर में एक्विलिटी नहीं रहेगा ये होगा वो होगा मैं सदन से पुछना चाता हूँ आपके मद्द्यम से इस सदन में मैं उनको पुछना चाता हूँ जो ऐसा वेक्तवा देते हैं आपने जब बारत सरकार से फंड लेते समया जम्मू कश्मीर लदाख तीनोंशटर आप फंड लेके जाते हो जब लदाख में विकास करने के लिए आते हो तो पूरे लदाख के फंड आप कश्मीर में खा जाते हो जमू कशमीर में दो गैपिटल है एक समर कैपिटल और एक विंटर कैपिटल मैं पुटिकुलर्ली मेंचिन करके मैं आपको कह रहा हूं दोनों वहाँ पे सिविल सेकेट्रेट है अप डेटा खोल के देखिए उस सिविल सेकेटरेट में लदाख के कितना मुलाजिम है क्या ये है आपका एक्वालिटी अगर आप थाउजन इंप्लोईस क्रियेट करते हो जोब क्रियेट करते हो जम्मू वाले तो खिर लाट जगड के खुझ ले लेते हैं लेकिन लदाख वालों को दस नुग्रियां भी आप नहीं देते क्या ये है आपका एक्वालिट हसनन मसूदी जी यूनिवरसिटीज के बाद कर रहे थे मैं उनके साथ कॉंग्रेस वालों को याद दिलाना चाहता हूँ मैं मैं कॉंग्रेस वालों को याद दिलाना चाहता हूँ आपने 2011 में कश्मीर में आपने एक सेंट्रल यूनिवसिटी दिया जम्मू में एक सेंट्रल यूनिवसिटी दिया जम्मू वालों ने लाट जगर के दिया लाया दिया नहीं लाट जगर के लिया लेकिन उस वक्ट में स्टूडेन यूनियन का लीडर था हमने जम्मू में जितने पड़ाय करने वाले स्टूडेंट को रोड पे लाके इनके खिलाफ कले पट्टी बनके हमने सेंट्रल यूनिवर्सिटी का मांग किया लदाग में एक भी हायर एजूकेशन के इंस्टिटूशन इन्होंने नहीं दिया यहें है आपका एक्वालिटी यहें आपका एक्वालिटी काल्ही में यूनिवर्सिटी दिया तो नरिंदर मोदी जी ने जिया मोदी है तो मुम्किन है तरही में कारल-घज Wake सबब बने कंग्रेस के नेता गला फटब पड़के के टे रह ते ची बहुई लदाख के साथ क्या होगा मैं जनना चाहता हूं आध्यक्ष्मौद्यापके माध्यम से मैं जनना चाहता हूं जब आप 2000 अद में जमु कश्मीर के चिप मिनिश्टर थे आपने वहां पे आज़ नाय जिस्टिक बना है जिला चार आपने कश्मीर को दिया तो जमू अलो ने लड़ाई किया तो चार देना पड़ा लदाख को आपने एक प्रॉनी दिस्टिक भी नहीं दिया क्या ये है आपका इक्वालिटी है आज आप कहते हैं demande हमारे बाशा लदा की बोटी बाशा कहते है कश्मीरी आपने लिपी ना होने से भी आपने रिकोग नेस्टिया एड्सकेडूल में डाल दिया जम्मू के डोगरी उन्होंने अंदोलन किया तो उनको भी दे दिया लदाग के बाशा को आज तक अपने रिकोग नेस्टिया क्या ये है आपका एक्वालिटी अजेक जी सेकुलरिजम और डिमोग्राफी के बाद किया जा रहे यहां पे मैं जानना चाहता हूँ जिस कश्मीरी पंडितों को आपने इस दरा 370 के मिस यूस करते हुए लाट मर के रातों रात निकाल दिया क्या ये है आपका सेकुलरिजम इसी दरा 370 को आपने मिस यूस करते हुए काल वेक्तवा दे रहा है घर से लदाक में पहले बहुत संक्या जियादा था आज मुस्लिम संक्या जियादा है मैं अप्सोच के साथ कहना चाहता हूँ ये आपने दरा 370 को मिस यूस करके जम्हु कश्मीर में आपने बुदिस्ट को खतम करने के कोशिश किया यह है आपका डेमोगराफिक मेंटेंग यह है आपके सिकुलरिजम अद्देश महोदया यही जिन परिवारों ने मैं नहीं कहता हूँ कि वहाँ पे शासन किया मैं कहता हूँ राज किया यही परिवारों ने 1979 में लदाप को बटवारा किया बुदिस मेजोरोटी के साथ ले डिस्टिक मुस्लिम मेजोरोटी के साथ करगिल डिस्टिक और हम दोनों बईयों को लड़वाया आज था यह है आपका सिकुलरिजम आज करगिल के जिक्र कर रहे थे किर रहे थे करगिल बंद है किसने का आपको करगिल बंद है जनने के कोशिश कीजिए मैं हूँ लदाप से मैं चुन के आ रहा हूँ आप नहीं आ रहा है लदाप से आप बेठिये आप अराम से बेठिये आप बैठिये भाई साब आज तक आप लोगों ने बोला आज हमारा बोलने का मौका है बोठिये बैठिये आप मोदी चासाने बैठिये यह यह सिर्फ सिर्फ एक रोड और छोटा सा मरकेट को करगिल समझ बैठे भाई साब अगर आपको करगिल देखना है तो जांसकार जाएए वाका मुल्बेक शारगोल जाएए आरियन बेली जाएए दर्सिक गर्खोन देखिए 70% करगिल के एरियस जो है वहां के लोग जो है आज इस डिसिजन को वेलकम लकरते हैं इस इस बिल के समर्थन करते हैं अध्यक जी आज ये वही वक्तवे दे रहा है अध्यक जी सुनिये सुनिये मौका दीजिये बोलने के शम्ता रखे मैं आज के तरह किताबे पड़के नहीं आता हूँ लेकिन ग्राउन की रियालिटी महसूस करके अध्यक जी करगिल में करगिल में जो अभी कह रहा है ये इनों ने फोन करके करवा रहा है उनको भी नहीं पता है वो लोग क्या कर रहे है उनको अपने भविशे के लिए सोचना चाहिए इनके जबन पर नहीं जाना चाहिए या अपने मुफ्ट के लिए अपने हिट के लिए किसे को भी ना चाहेंगे अद्यक्ष जी अद्यक्ष में उद्यक्ष बेटे बेटे सुनने के समता रखे अद्यक्ष जी आज से 66 वार्ष पहले जन संग के संसापक डॉक्टर श्यमा परसाथ मुखर जी ने 1953 में जो उन्होंने संगर्ष लिया एक देश में दो विदान दो निशान और दो परदान नहीं चलेगा नहीं चलेगा और इसी के संकल्प में मैं गर्व के साथ केता हूँ इनको नहीं पता लदाग वालों ने अभी क्या किया आज तक 2011 में आज ये के रहे कि हमारा जंडा जा रहा है भाई साथ आपका जंडा तो लदाग वालों ने 2011 में नकारा है लदाग और इवलिम्न काउंसिल ले ने रिजलुशन पास किया 2011 में जमु कश्मीर के जो जंडा लदाग और इवलिम्न काउंसिल की चियरमें एक्जिगिटिव काउंसलर जो केबिनेट और डिप्टे मिनिस्टर के रेंके होते उनके गड़ी को लगता था हमने उस जंडा को नकारा हमने नेशनल एंबलेम वाला वहाँ पे लगाया क्योंकि हम भारत देश का अटूट अंग बनना चाहते ये है लदाक क्योंकि हम मानते है आन देश की शान देश की देश की हम संतान है तीन रंगों से तीन रंगों से रंग तिरंगा अपनी ये पहचान अद्यक जी बड़े अरुनिकल बात है पंचेर एलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे और जब अपने कुर्सी के बड़े आएंगे तो पार्टिसिपेट करेंगे ग्राजूट डेमोक्रेसी नहीं आने देंगे लेकिन अपने गर का रोटी चलना चाहिए ऐसा विचारदारा हम एक्सेप स्कूइकर नहीं करेंगे अधेख जी जो कुछ लग जो मैं बार बार दो परिवार की खिर कर रहा हूँ ये परिवारें जो है कश्मीर के मुद्दा कश्मीर के मुद्दा कश्मीर के मुद्दा जो डिन्डोरा पीट रहा है वो समाधान चाहने वालों में से नहीं है वो इस प्रॉब्लम का इस समझ से एक पार्ट बन चुके है अंग बन चुके है नशे में है वो वो आज भी समझ दे कि कश्मीर तो मेरा बाप का जगीर है नहीं रहा नहीं रहा नहीं है अध्यक्टी मैं आंच में मैं आंच में इसको कंक्लूट करने से पहले मैं भारत सरकार को धन्यवद देना चाहता हूँ श्री नरंदर मोदी जी को ग्रैम अंत्री जी मानी नियामी चाहत जी को और पूरे समयोगी दल को और जिनका दल नहीं है लेकिन इस भील के इस भील के फेवर में आने वाले है उन लोगों को भी मैं लदाक पूरे लदाक के निवासियों के और से दन्यवद देना चाहता हूँ चूंकि आज पहली बार इस भारत के इतिहास में लदाकियों के सेंटिमेंट को एस्पिरेशन को सुना जा रहा है उस लदाके उस लदाके जो चेईचीन के साथ पाकिस्तान के साथ सीमाए लगते हैं उस लदाके महतवपून को समच रहे हैं इस सरकार में इस बील को हम वेलकम करते हैं और हम हम एक आंच में जो लोग अभी तक कन्फ्यूज में उनको एक रिक्वेस्ट छोटा सा करता है देश के लिए प्यार है तो जटाया करो देश के लिए प्यार है तो जटाया करो किसी का इंतिजर मत करो गर्ब से बोलो जाए हिन अब इमान से कहो भारतिय है हम स्वाब इमान से कहो बारत मता की जाए और वर्तमेन में करो इस बील का समर्थन बहुत बहुत धन्यावदा देखे बहुत